जो हमारे पास अब क्वेश्चन है वो है सेकंड क्वेश्चन Exercise तीन पॉइंट दो का, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर हमारे पास ग्यारह है, ये समीकरण एक है और आगे है दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस चौबीस है, ये समीकरण दो है। समीकरण एक और दो को हल करना है हमें सबसे पहले तो, फिर m की हमें वैल्यू निकालनी है जो समीकरण ये दे रखा है इसमें, यहाँ y की वैल्यू रख देंगे, यहाँ x और इसको सॉल्व कर लेंगे। देखिए समीकरण एक लेने पर, समीकरण एक लेने पर समीकरण एक लिया तो हमारे पास क्या दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह है और यहाँ से दो एक्स क्या हो जाएगा, हो जाएगा ग्यारह माइनस तीन वाई, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी ग्यारह माइनस तीन वाई भाग दो, ये हमारे पास समीकरण तीन आ जाएगा। समीकरण तीन को दो में रखने पर, समीकरण दो में आप जब रखते हो तो क्या हो जाएगा, दो तो ऐसे कैसा, x की जगह वैल्यू आ जाएगी ग्यारह माइनस तीन वाई भाग दो और माइनस चार वाई बराबर है माइनस चौबीस। यहाँ से दो से ये दो कैंसिल आउट, तो हमारे पास बचेगा ग्यारह माइनस तीन वाई माइनस के चार वाई बराबर है माइनस के चौबीस। अब ग्यारह ये साइड है, राइट साइड लेके जाएंगे तो हमारे पास तीन और चार माइनस के है, दोनों है, और ये क्या आ जाएगा माइनस का सात वाई आ जाएगा और वो माइनस चौबीस थे, इलेवन को राइट साइड लेके आए तो माइनस का हो गया, माइनस के पैंतीस माइनस के सात वाई, वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस पैंतीस भाग माइनस सात, माइनस से माइनस कैंसिल, सात पंजे पैंतीस, वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी पाँच। समीकरण एक में रखेंगे, समीकरण तीन में रखेंगे, वाई, वाई बराबर पाँच को समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन में रखा तो x किसके इक्वल हो गया ग्यारह माइनस तीन मल्टीप्लाई पाँच भाग दो, तो हमारे पास x की वैल्यू क्या आ जाएगी ग्यारह माइनस पंद्रह divide two minus four by two cancel out minus का टू, तो हमारे पास x की वैल्यू माइनस दो आई है। तो हमारे पास समीकरण एक और दे रखा है जिसमें y का रिलेशन दे रखा है एम एक्स प्लस तीन है, तो y की जगह हमारे पास वैल्यू आई है पाँच, y की जगह पाँच रखो, m x की वैल्यू माइनस दो है प्लस का तीन है। मैं उधर लेके चलता हूँ, तीन को अगर लेफ्ट साइड लेके जाऊंगा तो पाँच माइनस तीन बराबर माइनस दो एम आ जाएगा, ये प्लस का दो एम माइनस का दो एम आ गया, m क्या होगा दो भाग माइनस का दो, दो से दो कैंसिल, माइनस एक बचेगा, तो m की वैल्यू क्या आ जाएगी। साइज तीन पॉइंट दो का दूसरे क्वेश्चन का जो सेकंड पार्ट है वो इस प्रकार से है, दो संख्याओं का अंतर छब्बीस है, वो एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, तो संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए आपने मान के चलना है, माना पहली संख्या, पहली संख्या जो पहली संख्या है वो x है, तो दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, दूसरी संख्या जो दूसरी संख्या है वो y हो जाएगी। प्रश्न अनुसार उनका अंतर, यानी कि अगर मैं x को बड़ी मानता हूं, x माइनस वाई बराबर छब्बीस हो जाएगा। इस समीकरण एक है प्रश्न अनुसार। और प्रश्न अनुसार आगे क्या कहता है, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार हमने x को बड़ी माना है तो कहता है एक संख्या दूसरी की तीन गुना, यानी कि जो x बड़ी है वो क्या होगी, छोटी की तीन गुना होगी। ये समीकरण दो है। अब हमें इसमें समीकरण यहाँ देखिए, यह समीकरण तीन निकालने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि x को एक साइड रख दिया गया है। तो समीकरण दो को समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर y रख देना है और माइनस वाई बराबर है छब्बीस, क्योंकि जहां x था वहां पे हमने तीन वाई रख देना है। अब इसमें समीकरण तीन निकालने की आवश्यकता नहीं होती, ये दो वाई बराबर हो जाएगा छब्बीस, y की वैल्यू क्या आ जाएगी छब्बीस बाई दो कट के तेरह, यानी कि y की वैल्यू तेरह आ गई। Y बराबर तेरह को समीकरण दो में रख देना है, समीकरण दो में रखने पर समीकरण दो में रखा तो क्या हो जाएगा, x बराबर आ जाएगा तीन मल्टीप्लाई तेरह, तेरह ती उनतालीस। तो पहली संख्या क्या है, पहली जो संख्या है वो क्या है उनतालीस, तो दूसरी क्या है, दूसरी तेरह है। इस प्रकार से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, कहता है दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है, तो उन्हें ज्ञात कीजिए। आपको पता होना चाहिए दो संपूरक कोण कौन से होते हैं, वो कोण होते हैं जिनका योग 180 डिग्री होता है। पूरक कोण कौन से होते हैं जिनका योग नब्बे डिग्री होता है। तो पहला संपूरक कोण मान के चलना आपने, माना पहला संपूरक पूरक जो कोण है वो क्या है, एक्स डिग्री है। तो दूसरा मान लेता हूं मैं, दूसरा हमारे पास वाई डिग्री है। तो प्रश्न अनुसार, प्रश्न अनुसार क्या है, कोण क्या है, कोण संपूरक है। क्या है? संपूरक। संपूरक है तो इसका मतलब क्या होगा? X plus वाई बराबर एक सौ अस्सी डिग्री है। समीकरण एक। प्रश्न अनुसार दूसरी बात क्या कहता है? प्रश्न अनुसार दूसरी बात कहता है जो बड़ा कोण है, मान लीजिए बड़ा x है, तो छोटे कोण से कितना? अठारह अधिक है, ये हमारे पास दो है। तो समीकरण दो को समीकरण दो क्या है? X एक साइड है, बाकी एक साइड है, तो समीकरण दो को समीकरण एक में रखने पर, क्योंकि हमने एक x को निकाल लिया बाहर, तो वहां क्या होगा? X की जगह पे क्या आ जाएगा? Y plus अट्ठारह प्लस y बराबर एक सौ अस्सी। तो y y दो y और अठारह को उस साइड लेके जाते तो माइनस का अठारह।
वाई बराबर होगा एक सौ बासठ। तो हम y बराबर क्या लेंगे? Y बराबर लेंगे एक सौ बासठ डिवाइड बाय दो। ये कटने के बाद इक्यासी आंसर आता है y का। तो y बराबर इक्यासी को समीकरण दो में रखने पर रखने पर यहाँ से x की वैल्यू क्या आ जाएगी? इक्यासी प्लस अठारह is equal to ninety nine. तो बड़ा कोण कौन सा है? बड़ा कोण निन्यानवे है और छोटा कोण इक्यासी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि ये क्वेश्चन आपने खुद करना है, केवल मैं इसको बता देता हूँ। एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ले और छह गेंदें अड़तीस सौ रुपये में खरीदी। देखिए इसमें क्या करना है, एक बल्ले का मूल्य मान लेना, एक गेंद का मूल्य मान लेना है, बल्ले का एक्स गेंद का वाई। तो सात बल्ले हैं जो एक्स रुपए के आता है एक, तो सात एक्स के आएंगे, छः वाई के आएंगे, बराबर अड़तीस सौ आ जाएगा, समीकरण एक हो जाएगा। उस बाद में उसने तीन बल्ले और पांच गेंदे, तीन बल्ले एक्स रुपए में एक है तो तीन एक्स आ जाएगी, गेंद पाँच वाई है तो वो सत्रह सौ पचास के खरीदे। ये समीकरण आपने खुद निकालना है। क्लियर?